तो फ्रेंड अगर आप लोगों को हमारी रेसिपी समझ में नहीं आई है, अगर आप लोगों को और भी अच्छी तरीके से देखना है ना, तो आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर से बोलें, तो हम आपको फिर से रेसिपी की फुल वीडियो ज़रूर से देंगे। हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सभी के? तो उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और अल्लाह पाक आप सभी को हमेशा हमेशा अपनी फैमिली के साथ खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो फ्रेंड अभी हो रहा है मॉर्निंग का वक्त और आज ना मैं नाश्ते में पोहे बना रही हूँ। तो बिल्कुल सिंपल तरीके से हम पोहे बनाते हैं। तो पोहे की रेसिपी ना मैंने आप लोगों के साथ पहले भी शेयर की हुई है, तो इसलिए फिर मैंने ना आज नहीं की। और अगर आपको देखनी है ना तो हमारे दूसरे शॉर्ट्स चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और फिर साथ ही में हमने चाय भी बनने के लिए रख दी थी। अब चाय नाश्ता हमारा हो गया था। फिर इसके बाद ना मैंने किचन को फ्रेंड पूरा क्लीन कर दिया और फिर इसके बाद ना मैंने अपनी बोतल में गर्म पानी फिल किया, मतलब गर्म पानी भर दिया था अपनी बोतल में। तो फ्रेंड आप लोगों को तो पता ही है ना, मैं हर वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि मैं ना गर्म पानी पीती हूँ और गर्म पानी पीकर ही मैंने अपना कितना ज़्यादा वेट लॉस कर लिया है। तो इस तरह से आप लोग भी गर्म पानी पिएँ। और फ्रेंड गर्म पानी के साथ ना आज हमने ये चूरन भी लिया है। तो ये चूरन ना फ्रेंड बहुत ज़्यादा से पावरफुल है। तो ये चूरन ना हरड़े बहेड़े और आंवला तीनों चीज़ों से मिलकर बना है। ये त्रिफला चूरन होता है और ये बहुत ज़्यादा से पावरफुल होता है और हमारी जो चर्बी होती है ना उसे भी ये मक्खन की तरह पिघला देता है। तो इसे आप लोगों को कैसे यूज़ करना है, आप लोग हमेशा हमारी वीडियो देखें तो आप लोगों को पता चल जाएगा। और अगर ना समझ में आए तो आप लोग हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड हमारा भी ना वेट बहुत ज़्यादा से था, तो मैंने इस चूरन को खाकर गर्म पानी पीकर अपना वेट अच्छा खासा लूज़ कर लिया है। तो इस तरह आप लोग भी कर सकते हैं। और साथ ही में इसके मैंने एक चीज़ और खाई थी, तो वो भी मैं आप लोगों को इंशाल्लाह ज़रूर से बता दूंगी। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं हमारी वीडियो देखने में और आप लोगों को भी अपना वेट लॉस करना है तो आप लोग कमेंट्स कर सकते हैं।
हेलो एवरीवन, तो हो गया है अभी शाम का वक्त। अब हम चाय बना रहे हैं। पानी थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है तो हम थोड़ा सा कम कर लेते हैं। तो फ्रेंड पानी हमारा चाय का थोड़ा ज़्यादा हो गया है, क्योंकि चाय पीने के लिए अभी हम तीन लोग हैं ना, इसलिए थोड़ी कम ही बनाते हैं। तो खाने में अब हमें क्या बनाना है फ्रेंड, तो अब हम खाने में बनाएंगे ना, आज आप लोगों को बता देते हैं। आज हम बनाएंगे मटन करी, टेस्टी सी यम्मी सी मटन करी, फटाफट से बनने वाली। तो फ्रेंड आपको मटन करी की फुल रेसिपी देखना है तो हमारे नूरबर लाइफ स्टाइल चैनल को सब्सक्राइब करें, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और हम अब से हमारी सारी फुल रेसिपी की वीडियो नूरबर लाइफ स्टाइल पर ही अपलोड करते हैं और शॉर्ट्स में अपलोड करती हूँ फ्रेंड में, ताकि आप लोगों को कोई परेशानी ना हो। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है ना तो आप फट से डाउनलोड कर लें और डाउनलोड करके रख लें, जब आपका मन हो आप देखें और बना लें, इंजॉय करें।
तो इसके लिए फ्रेंड अब vlogging और कुकिंग हम एक साथ नहीं कर सकते क्योंकि वीडियो हमारी बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है, बड़ी हो जाती है। तो इसके लिए हमें कुकिंग और vlogging को अलग-अलग करना होता है। तो इसके लिए अब ये वाला चैनल ना हमारा सिर्फ और सिर्फ vlogging का रहेगा और इसमें हम जीशान और हम दोनों की मस्ती दिखाते रहेंगे। और कुकिंग की वीडियो, कुकिंग रेसिपी आप लोगों को ना हमारे सेकंड चैनल नूरबर लाइफ स्टाइल पर देखने को मिलेगी। और फ्रेंड अगर आप लोगों को हमारी रेसिपी अगर कोई सी भी पसंद आए, आप लोगों को उसकी फुल वीडियो देखनी है तो आप लोग हमें कमेंट्स कर दें कि हमें आप अपने vlogging चैनल पर ही ये रेसिपी बता दें, तो हम फिर इंशाल्लाह आपको ज़रूर से बता देंगे। तो फ्रेंड चाय हमारी बन गई है, देखिए अब हम चाय पी लेते हैं। और तो फ्रेंड अभी ना मैंने गोश्त निकाल लिया है फ्रिज से, तो इसे मैं पानी में डाल के रख दूंगी। और ये एक से डेढ़ किलो शायद गोश्त है, इसमें मैंने इतनी एक प्लेट प्याज ली है और ये अदरक लहसुन है, तो अदरक लहसुन का पेस्ट बना लूँगी। और ये हम सब नहीं डालेंगे, मतलब थोड़ा बहुत सा ही डालूँगी, एक्स्ट्रा बना के रख लूँगी। तो अभी मैं ना इसको पानी में पानी भर के रख देती हूँ इसमें। तो ये देखिए मैंने इसमें पानी भर दिया है। और फ्रेंड मैं ना मटन को आधे घंटे के लिए या पंद्रह बीस मिनट के लिए पानी में ज़रूर से रखती हूँ, ताकि इसके अंदर भी जितना भी ब्लड है ना वो सभी निकल जाता है। इसके लिए मैं हमेशा पानी में इसे डुबा के ज़रूर से रखती हूँ। और फिर आप ना इसे चलनी में निथरने के लिए रख दें, उसके बाद फिर हम इसका सालन बनाएंगे। तो चलिए अब हम आपको थोड़ी देर बाद से मिलते हैं। तो फ्रेंड देखिए हमारा अदरक लहसुन हमने पीस लिया है। ये अदरक लहसुन का पेस्ट मुझे मटन करी में डालना है और यहाँ पर ये इतना एक्स्ट्रा मैंने बना के रख लिया है। अभी प्याज थोड़ी सी पिंक फ्राई हो जाएगी, इसके बाद फिर हम अदरक लहसुन इसमें ऐड करेंगे। तो फ्रेंड आप लोगों को मैं थोड़ी थोड़ी सी क्लिप दिखाती रहती हूँ बीच बीच में, जो भी रेसिपी बनाऊंगी, और बाकी आप लोगों को थोड़ी सी स्टेप बाय स्टेप हमारे शॉर्ट चैनल पर देखने को मिलेगी। तो जिसकी लिंक ना हमने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ पे जाके आप लोग देख लें। और ये मटन को भी अच्छे से धो के मैंने ये छलनी में रख दिया था। तो ये देखिए इसमें से एक्स्ट्रा ब्लड सब निकल गया है और ये सूख गया है थोड़ा सा। तो इसमें से जो मतलब एक्स्ट्रा ब्लड निकलता है पानी, वो सब अच्छे से निकल जाता है। और फिर मसाले में से ज़्यादा वक्त नहीं लगता है
तो फ्रेंड अगर आप लोगों को हमारी रेसिपी समझ में नहीं आई है, अगर आप लोगों को और भी अच्छी तरीके से देखना है ना तो आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर से बोलें, तो हम आपको फिर से रेसिपी की फुल वीडियो ज़रूर से देंगे।
इसके लिए।
तो देखिए फ्रेंड, मटन मसाला करी बन के तैयार हो गया है। तो झटपट से ये रेसिपी बन जाती है और बहुत ही इजी तरीके से हम आपको बनाना बताते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और चैनल को तो ज़रूर ज़रूर से सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड साथ ही में देखिए हमने बनाया हुआ है सलाद। तो सलाद में मूली, टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, हरा धनिया है। चलिए फ्रेंड अब हम आपको कल मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।